Hello students, welcome to Get Set Learn Academy. तो Get set learn academy के आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे जो क्लास टेंथ का जो Physics हम लोग देख रहे थे ना, लाइट और रिफ्लेक्शंस, उसका कंटिन्यूएशंस आगे देखते हैं। आगे देखते हैं, एक नया सा टॉपिक मिल गया है, उस टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। अच्छा, अभी तक जो हम लोग जो वीडियो देख चुके हैं, पहले का जो वीडियो में देखे उसमें क्या देखे, फॉर्मेशन ऑफ इमेज, है ना, फॉर्मेशन ऑफ इमेज देखे थे। फॉर्मेशन ऑफ इमेज किस में देखे थे भाई, तो कॉनकेव में भी देख चुके थे, कॉन्वेक्स में भी देख चुके थे, है ना, दोनों में कॉन कॉनकेव mirror और कॉन्वेक्स mirror भी देख चुके थे। और फिर अगर लेंस में देखा जाए तो ये कॉनकेव लेंस भी देख चुके थे और कॉन्वेक्स लेंस भी देख चुके थे। तो ये दोनों चीज़ हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आप ये वीडियो नहीं देखे तो आप प्रीवियस का वीडियो जाकर देखिए, आपको उसमें पूरा का पूरा एकदम सिंपल और लेमन लैंग्वेज में दिया गया डायग्राम के साथ में, आप उसको देखिए, समझिए, ठीक है। अब जो हम लोग डिस्कस करेंगे ना, अब जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है क्या, Mirror formula और Lens formula, इस चीज़ को देखेंगे, ठीक है। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं Mirror formula और Lens formula. तो सबसे पहला चीज़ जो है, जो सबसे पहला चीज़ जो हम लोग देखेंगे वो है Mirror formula, ठीक है। नंबर वन में क्या देखेंगे भाई, Mirror formula बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है न्यूमेरिकल इससे, सॉरी इंपॉर्टेंट लिख दे रहे थे, हाँ, Mirror formula है ना, ये देखेंगे हम लोग। इससे बड़ा ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक एक बेसिस पर देखा जाए तो बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूमेरिकल सब इसी से बनते हैं, तो न्यूमेरिकल को बनाने के लिए तो इसको तो पढ़ना पड़ेगा। चलिए तो इसको हम लोग देख लेते हैं Mirror formula. अब देखिए Mirror formula जो है वो mirror से रिलेटेड है, क्योंकि mirror का अगर बात किया जा रहा है तो ये किससे रिलेटेड होगा, कॉनकेव mirror से होगा, है ना, कॉनकेव mirror से हो सकता है और कॉन्वेक्स mirror से भी हो सकता है, दोनों से होगा। दोनों के लिए अलग अलग रूल्स तो नहीं होता है, बट सिर्फ सीधा का हम लोग देखेंगे स्फेरिकल mirror का एक रूल चलता है, वो चीज़। चलिए ये चीज़ हो गया। अच्छा, अब देखना है ये कि हम लोग जो पढ़ते हैं, यानी कि ये जो हम लोग देखेंगे, ठीक है, Mirror formula, इसको मिटा देते हैं हम। हम्म Mirror formula जो देखेंगे वो है क्या एक्चुअली, है ना, ये है एक रिलेशन। Mirror formula क्या चीज़ है ना, एक रिलेशन है, सॉरी हाँ, Mirror formula क्या है, एक रिलेशन है। रिलेशन किस चीज़ में है भाई, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस में। चलिए तो ये Mirror formula के बारे में हम लोग देख लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। क्या है कि it is a it is a relation between, है ना, रिलेशन बिटवीन, रिलेशन किस चीज़ का है भाई, किस चीज़ का रिलेशन है, relation between object distance, object distance, object distance जिसको हम लोग यू से डिनोट करते हैं, है ना, यू से डिनोट करते हैं। फिर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया, इमेज डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस होता है जिसको हम लोग v से डिनोट करते हैं, और उसके बाद फोकल लेंथ, फोकल लेंथ है ना, जिसको हम लोग क्या चीज़ से डिनोट करते हैं, एफ से डिनोट करते हैं। अच्छा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होता है distance of object from pole, from its pole. ये लिख देते हैं, इसके बारे में भी लिख ही देते हैं। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है? डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है ना, from its pole, from its pole, ये हो गया। अच्छा, इमेज डिस्टेंस क्या होता है भाई? तो distance of image, distance of image क्या हो गया, from its pole, from its pole, ये हो गया इमेज के लिए। और फोकल लेंथ तो आपको पता ही होता है, distance of principal focus, distance of principal focus, इसके बारे में। तो ये तीन चीज़ का रिलेशन ही हम लोग देखते हैं क्या चीज़ में, Mirror formula में। अब Mirror formula है बड़ा इजी, ये समझ में आ गया आपको, कोई दिक्कत नहीं होगा। It is a relation between object distance U, object distance U जो कि है distance of object from its pole, image distance V, distance of image from its pole, and focal length F that is distance of principal focus. ये तीन चीज़ के बारे में रिलेट किया गया है और Mirror formula में इसी तीन चीज़ का रिलेशन बताया गया, ठीक है। चलिए तो आगे देख लेते हैं, ये तो हम यहाँ बना दिए हैं ताकि साइन कन्वेंशन बता देते, ठीक है। चलिए तो अब है क्या, Mirror formula तो देखना ही पड़ेगा। सो Mirror formula है क्या, Mirror formula ये है क्या भाई, तो ये है, इसका फॉर्मूला आता है that is one by V plus one by U is equal to one by F. One by V plus one by U is equal to one by F, जहां वी हो गया क्या इमेज डिस्टेंस है ना, ये तो लिख ही दिए हैं, इमेज डिस्टेंस हो गया, यू हो गया ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और एफ हो गया फोकल लेंथ, फोकल लेंथ हो गया, ठीक है, ये चीज़ हो गया one by V plus one by U is equal to one by F. अब इसको थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं ना, सिंपल बना लेते हैं। सिंपल बनाने का मतलब क्या है, ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना इसको, one by V plus one by U और is equal to one by F है। तो अगर एलसीएम लेते हैं तो वी और यू एलसीएम आ जाता है और ऊपर में यू और प्लस we चला जाता है, is equal to one by F. तो u plus V one by F है, तो अगर हमको एफ करना होगा तो हम लोग कर देते हैं वी यू और बाई you plus we, चाहे we plus you, तो डायरेक्ट भी निकल सकता है, हम लोग को ज़्यादा एलसीएम वेलसीएम निकालने का जरूरत नहीं है, तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला हम लोग पुट कर सकते हैं, F is equal to V U by U plus V, ठीक है, you plus we लिखिए चाहे we plus you लिखिए, बात बराबर है। अच्छा, अब देखिए यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है ना, यहाँ पर जो यू और we, you we और एफ है, ठीक है ना, यहाँ पर लिख देते हैं इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, ठीक है। U V and F, U V and F क्या हो जाएगा भाई, are to be used, are to be used according, according to the new Cartesian, Cartesian sign convention, sign convention, ठीक है, ये चीज़ हो गया। तो हम लोग को यू भी और एफ को यूज जो करना है ना, वो कार्टेशियन साइन, साइन कन्वेंशन के बेसिस पर ही यूज़ करना है। ऐसा नहीं कि हमेशा यू भी दिया हुआ है वैल्यू में पुट कर देंगे और फाइंड करने की कोशिश करेंगे, ये गलत हो जाएगा। तो साइन कन्वेंशन हम लोग को जानना जरूरी है और ये समझना भी होगा हम लोगों को, ठीक है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं अब थोड़ा सा साइन कन्वेंशन। आपको समझ में आ गया ये Mirror formula, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ध्यान में रखिएगा इस चीज़ को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जनरल टर्म है। इसी को हम यहाँ पर थोड़ा सा आ, क्या किए हैं, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिए ताकि आप क्वेश्चंस में चाहे फार्मूला में आ, थोड़ा जल्दी से बनाने का कोशिश कीजिए। तो one by V plus one by U is equal to one by F, ठीक है, जहाँ V is equal to image distance हो गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया यू और फोकल लेंथ हो गया that is F. U B और हम लोग साइन कन्वेंशन के बेसिस पर ही पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं साइन कन्वेंशन। साइन कन्वेंशन के लिए डायग्राम हम यहाँ पर बना के रखे हैं, ठीक है, सिंपल सा। चलिए, तो ये जो है ये वाला कौन सा mirror हो गया, ये है हमारा कॉन्केव mirror. कौन सा mirror है, कॉन्केव mirror है ना, कॉन्केव mirror. इसके बारे में हम लोग देखेंगे कॉन्केव mirror. अब आसानी से समझते जाइएगा। देखिए बहुत हम लोग क्या करते हैं ना, ट्रिक्स लगाते हैं, ट्रिक्स पढ़ेंगे समझते नहीं है तभी तो ट्रिक्स यूज़ करना पड़ता है। हम लोग जब समझ जाएंगे तो ट्रिक्स का यूज़ ही नहीं करना पड़ेगा, ठीक है ना। एक बार दिमाग में घुस जाएगा तो ट्रिक का कोई काम ही नहीं आएगा। ट्रिक कब काम आता है, जब आपको दिमाग, जब बहुत ज़्यादा चीज़ याद करना है, इसमें याद करने का चीज़ ही नहीं है, ये सब सब नौटंकी होते रहता है कि हाँ ट्रिक होगा, ये होगा, फलाना होगा, ढिमकाना होगा, कुछ नहीं करने का है। देखिए सिंपल सा बात है, इसमें क्या करना है, ऑब्जेक्ट इधर, ऑब्जेक्ट यहाँ रखा हुआ, इधर रखा हुआ है, तो इधर से क्या जा रहा है, ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा हुआ है तो इधर से क्या जाएगा, इंसिडेंट रे, यानी कि ये हो गया direction of ray, direction of incident ray. यहाँ पर लिख देते हैं direction of incident ray, I R, direction of incident ray हो गया, ठीक है। अब जिधर से रे आता है, ठीक है, जिधर से रे आता है वो डिस्टेंस जो होता है ना, वो होता है निगेटिव, वो होता है क्या, निगेटिव, ठीक है, वो होता है निगेटिव। और जिधर, जिधर से रे, तो अब तो उस साइड तो जाएगा नहीं, तो उसके अपोजिट वाला जो डिस्टेंस होगा वो सारा का सारा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब देखिए ये प्रिंसिपल बीच में क्या है, प्रिंसिपल लाइन है, एक प्रिंसिपल जिसको हम लोग बोल सकते हैं ना, जो मेन लाइन जो होता है, ठीक है, बीच में तो यहाँ पर पोल होता है, यहाँ पर क्या होता है, पोल होता है, ये प्रिंसिपल लाइन है। तो प्रिंसिपल लाइन ये इधर इस साइड में चले आते हैं, यानी कि mirror पोल के लेफ्ट साइड में अगर आते हैं डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे के तरफ से, तो वो हो जाता है निगेटिव और फिर अदर साइड हो जाता है पॉजिटिव। अब बात करना है हम लोग को क्या कि अगर प्रिंसिपल लाइन, प्रिंसिपल लाइन जो है, ये जो मेन लाइन होता है, इसके ऊपर अगर डिस्टेंस है, इसके अगर ऊपर डिस्टेंस है, तो ये सारा का सारा क्या चीज़ हो जाएगा भाई, अप साइड में, अप मूवमेंट में क्या हो जाएगा, सारा का सारा पॉजिटिव, और डाउन मूवमेंट में जितना भी है, ठीक है, डाउन मूवमेंट में सारा का सारा क्या हो जाएगा, निगेटिव। सिंपल सा है। और ये तो आप लोग पहले भी पढ़ते होंगे ना, आप लोग पढ़े भी होंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या होता है, इधर निगेटिव इधर पॉजिटिव और ऊपर पॉजिटिव नीचे निगेटिव, तो उसी के बेसिस पर है, उसी के बेसिस पर भी ध्यान में रख सकते हैं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया भाई। अच्छा, इसमें देखिए अगर ऐसे याद है तब तो आपको कोई दिक्कत नहीं। मान लीजिए इधर यहाँ पर एफ है तो एफ क्या हो जाएगा भाई, निगेटिव हो जाएगा, जाहिर सी बात है। इसका फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, लिख ही देते हैं, फोकल लेंथ क्या होगा भाई, हमेशा क्या होगा, निगेटिव होगा। कॉन्केव mirror में, कॉन्वेक्स mirror में अलग देखेंगे, ठीक है। अब इसको अगर समअप करते हैं, अगर समअप करते हैं यहाँ पर छोटा सा में, तो हम लोग क्या क्या देखते हैं, यू जो होगा इधर से है, यानी कि क्या चीज़, यू क्या कहते हैं, देख लीजिए यहाँ पर भी लिख दे रहे हैं, यू हो जाता है ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, आई हो जाता है इमेज डिस्टेंस, ठीक है, इमेज डिस्टेंस, और आपका हो गया एफ हो गया फोकल लेंथ, फोकल लेंथ, ठीक। चलिए, तो इसमें यू क्या हो जाएगा भाई, यू हो जाएगा निगेटिव, ठीक, इधर इस साइड से हो जाएगा। चलिए बी देखते हैं इमेज में, तो इमेज में दो तरीके का, एक बनता है रियल और एक बनता है वर्चुअल। तो रियल अलग हो जाएगा, है ना, रियल और वर्चुअल। रियल में क्या हो जाएगा भाई, रियल में हो जाएगा निगेटिव और वर्चुअल में हो जाएगा पॉजिटिव। अगर नी, नी, रियल इमेज बन रहा है तो वहाँ भी हम लोग निगेटिव लेंगे, और अगर वर्चुअल इमेज बन रहा है तो वहाँ हम लोग पॉजिटिव लेंगे। फोकल लेंथ तो हम बता ही चुके हैं कि वो निगेटिव होता है, ठीक है। फिर रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या हो जाएगा, वो भी तुम आपका निगेटिव हो जाएगा। फिर हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा पॉजिटिव। और हाइट ऑफ इमेज क्या हो जाएगा, height of image, height of image जिसमें क्या हो जाता है भाई, इसमें भी रियल और वर्चुअल हो जाता है, रियल और वर्चुअल हो जाता है। तो रियल में क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, और वर्चुअल में क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो इसको ध्यान में रखना है, और तो कुछ है ही नहीं। इस साइड सारा का सारा, यानी कि जो इस साइड में जो भी है, इस साइड में जो भी है सारा नेगेटिव, इस साइड में जो भी है सारा पॉजिटिव, अप साइड में जो भी है सारा पॉजिटिव और डाउन साइड में जो भी है वो सारा निगेटिव। बीच में है पोल, आपका फोकल लेंथ यहाँ पर हम ऑलरेडी लिख ही चुके हैं। ये हो गया आपका कॉन्केव mirror से रिलेटेड। अब बात कर लेते हैं कॉन्वेक्स mirror में, ठीक है। कॉन्वेक्स mirror में सेम ही है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, छोटा मोटा नॉमिनल सा डिफरेंस है। तो कॉन, कॉन, कॉन्वेक्स mirror में देख लेते हैं।
ये हो गया कॉन्वेक्स mirror. कॉन्वेक्स mirror को कैसे सॉल्व करते हैं, यही है सेम चीज़। इधर हो गया डायरेक्शंस ऑफ इंसिडेंट रे, है ना, डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे हो गया I R, ठीक है। तो अब डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे है, इसका मतलब ये क्या हो गया, निगेटिव हो गया, और ये क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, ठीक है। अप साइड जो भी होगा वो पॉजिटिव हो गया और डाउन साइड जो भी होगा वो निगेटिव हो गया। सिंपल सा बात है। इसका फोकस इधर होता है, ठीक है। तो इसका फोकस, क्योंकि इमेजिनरी पीछे जाकर मिलता है तो ये फोकस हो गया, तो इसका मतलब इसमें फोकल लेंथ क्या हो गया भाई, इसमें फोकल लेंथ जो होगा वो हमेशा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव होगा। इसमें फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा। अगर सम अप करते हैं हम लोग इसको, हम्म, तो यू फिर भी, ठीक है, यू कितना हो जाएगा भाई, यू तो निगेटिव हो जाएगा। वी में क्या होता है ना, वी में दो चीज़, इसमें रियल इमेज तो बनता ही नहीं है, ठीक है ना, इसमें real image no real image लिख देते हैं, नो रियल इमेज, और वर्चुअल जो बनता है, वर्चुअल जो बनता है वो पॉजिटिव हो जाता है। ये दो चीज़ हो गया। फिर आर तो आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या हो जाएगा भाई, पॉजिटिव ही होगा। एफ क्या होगा, वो पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। अगर एच हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, पॉजिटिव ही होगा। हाइट ऑफ इमेज क्या हो जाएगा, हाइट ऑफ इमेज, तो इसमें क्या हो जाएगा, अगर रियल भी रहता है, रियल भी रहता है तो भी पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, रियल में, और अगर वर्चुअल भी रहता है तो भी पॉजिटिव ही हो जाएगा। सम अप हो गया टोटल का टोटल, कोई दिक्कत नहीं। ये दोनों साइन कन्वेंशन आपको ध्यान में रखना है। आप कॉपी में एक बार ध्यान से लिख भी लीजिएगा ना तो आपका पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा, ज़्यादा दिमाग लगाने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा, है ना। चलिए, तो ये हो गया साइन कन्वेंशन, और इसी साइन कन्वेंशन के बेसिस पर ही हम लोग जो फार्मूला में जो यू, भी और एफ जो पुट करेंगे ना, यू है, भी है, ठीक है ना, एफ है, ये सब जो वैल्यू पुट करेंगे ना वो उसी के बेसिस पर करेंगे, किसमें माइनस होना चाहिए, किसमें प्लस होना चाहिए। क्लियर? ये हो गया आपका आ, कौन सा भाई, Mirror formula. आपको अब कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब हम लोग देखेंगे क्या, Magnification. थोड़ा सा Magnification देख लेते हैं, है ना। Magnification, Magnification क्या होता है, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट कितना बड़ा कितना छोटा दिख रहा है। तो अगर हम लोग mirror का बात कर रहे हैं, इसमें हम लोग mirror देख लेते हैं, ठीक है, इस, इस पेज में हम लोग mirror को देख लेते हैं। अगर हम mirror का बात कर रहे हैं तो Magnification को एम से डिनोट किया जाता है, तो ये हो जाएगा माइनस एच आई और बाई एच ओ, यानी कि height of image that is height of object, height of image, ये हो गया हाइट ऑफ इमेज और ये हो गया हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसको डिस्टेंस में अगर मेजर किया जाए तो एम इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, minus V by U, minus V by U. ये भी क्या हो गया, ये भी हो गया इमेज डिस्टेंस और ये यू क्या हो गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है।
अगर अब थोड़ा सा रूल देख लेते हैं, अगर एच आई, एच आई अगर इक्वल हो जाता है एच ओ, that means कि Magnification कितना हो गया, वन, क्योंकि हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट अगर बराबर हो गया तो Magnification तो वन ही होना चाहिए, ठीक है। हाइट ऑफ इमेज अगर ग्रेटर हो जाता है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से तो Magnification क्या हो गया, ग्रेटर देन वन हो गया। और हाइट ऑफ इमेज अगर शॉर्टर हो जाता है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से तो Magnification शॉर्टर देन वन हो जाएगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसमें एक और रूल चलता है, कौन सा रूल है भाई, कि अगर Magnification का वैल्यू अगर निगेटिव आ रहा है, अगर Magnification का वैल्यू क्या आ रहा है भाई, निगेटिव आ रहा है, तो ये समझ लीजिएगा कि ये कौन सा इमेज बना रहा है भाई, रियल बना रहा है एंड इन्वर्टेड बना रहा है, रियल बना रहा है और इन्वर्टेड बना रहा है। न्यूमेरिकल में होता है कभी कभी कि हम लोग से Magnification फाइंड करने के उसके बाद पूछा जाता है कि ये कौन सा इमेज, इमेज का यानी कि क्या बोल सकते हैं, इमेज का टाइप बताइए कि कैसा इमेज, नेचर ऑफ इमेज बताइए। तो ध्यान में रखिएगा कि अगर Magnification का वैल्यू अगर नेगेटिव हो जाता है तो वो रियल और इन्वर्टेड हो जाएगा, और अगर Magnification का वैल्यू पॉजिटिव हो जाता है तो वो वर्चुअल एंड इरेक्ट हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट हो जाएगा। इसको ध्यान में रखिएगा, और तो और कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो मेरा अगर आप देख लीजिए Magnification में, तो Magnification में ये चीज़ ध्यान में रखना होगा बस, और ये सब ध्यान में रखना होगा कब, आइडेंटिफिकेशन ऑफ mirror के लिए, आइडेंटिफिकेशन ऑफ इमेज टाइप के लिए, ये सब चीज़ के लिए आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। मेनली इंपॉर्टेंट क्या है, ये वाला। ये तो हो गया mirror का बात। अब बात कर लेते हैं हम लोग Magnification लेंस का बात, ठीक है ना। जब mirror आ गया तो लेंस भी देख ही लेते हैं। तो ये Magnification किसका होगा भाई, ठीक है, Magnification लेंस में, लेंस में देख लेते हैं। इसमें क्या होता है फॉर्मूला, ये भी देख लेते हैं। M is equal to, इसमें माइनस साइन नहीं होता है, सिर्फ H I by H O हो गया, that is height of image और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, और एक और फॉर्मूला we by you हो गया। तो ये दो फॉर्मूला हो गया आपका Magnification, किसमें है, ये लेंस में। अगर, अगर Magnification अगर पॉजिटिव आ जाता है, अगर Magnification पॉजिटिव आ जाता है तो ये कैसा इमेज बना देगा भाई, वर्चुअल। कैसा इमेज बना देगा, वर्चुअल। और अगर Magnification निगेटिव आ जाता है तो ये कैसा इमेज बना देगा, ये बना देगा रियल। ये कैसा इमेज बना देगा, रियल इमेज बना देगा। ये ध्यान में रखने वाली चीज़ है, और वैसा कुछ है नहीं। बाकी वही चीज़ है कि अगर H I, H I is equal to H O है तो इसका मतलब Magnification कितना हो गया, वन हो गया। अगर H I is greater than H O है यानी कि ऑब्जेक्ट है, that means magnification is greater than one हो गया। और H I is greater than, sorry यहाँ पर उल्टा हो गया, हाँ शॉर्टर देन एच ओ हो गया, तो इसका मतलब Magnification लेस देन वन हो गया। तो ये सब चीज़ अगर ध्यान में रखिएगा, एक दो बार अगर आप रिपीट कीजिएगा ना तो, और नोट्स भी बनाइए जाइए, बनाते जाइएगा, ताकि आपका एक छोटा सा सम अप नोट्स भी बन जाए, ताकि जब एग्जाम आए तो उसमें आप फटाक से पूरा का पूरा एकदम प्रिपरेशन करके चले जाए, ठीक है।
अच्छा, अगर mirror का देखिए, mirror का, सॉरी, हम लोग mirror का साइन कन्वेंशन तो पढ़ लिए, और लेंस का साइन कन्वेंशन भी सेम ही रहता है। लेंस का जो साइन कन्वेंशन है ना, साइन कन्वेंशन ऑफ लेंस है ना, साइन कन्वेंशन ऑफ लेंस, इस ये जो होता है ना वो सेम एज mirror ही होता है, सेम एज mirror ही होता है सब कुछ, ठीक है। बट खाली होता क्या है कि जब कॉन्वेक्स अगर देखते हैं, ठीक है ना, कॉन्वेक्स देखते हैं तो उसमें फोकल जो होगा ना, फोकल लेंथ जो होगा ना वो हो जाएगा पॉजिटिव, और अगर कॉन्केव देखते हैं और कॉन्केव देखते हैं तो इसमें जो फोकल लेंथ हो जाएगा वो हो जाएगा निगेटिव। तो बस सिंपल सा बात है और कोई दिक्कत इसमें नहीं है। तो sign convention of lens same ही चलता है, ठीक है, mirror के जैसा, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तो I hope कि आपको साइन कन्वेंशन mirror का, लेंस का, आ, Mirror formula, इसका, इसका, अच्छा एक Lens formula बच जाता है, तो Lens formula भी हम लोग देख लेते हैं। नॉर्मल सा ही है Lens formula, है ना। Lens formula, Lens formula क्या कहता है? Lens formula में है one by V minus one by U is equal to one by F. ये भी बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। One by V minus one by U equal to one by F, जहाँ वही वी हो गया आपका क्या, इमेज है ना, इमेज, और यू क्या हो गया, ऑब्जेक्ट, ठीक है, और एफ क्या हो गया, दैट इज फोकल लेंथ, है ना, फोकल लेंथ। अब देखिए इसको भी हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं। सिंप्लीफाई क्या है, one by V minus one by U is equal to one by F है। तो वी और यू का एलसीएम वी यू हो गया, ठीक है, तो यू और minus V is equal to one by F हो गया, तो F is equal to direct हो जाएगा वी यू और वाई यू माइनस वी. आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बस इसमें यूज़ करना है क्या भाई, यू, ठीक है ना, वी और एफ जो यूज़ जो होगा ना, वो जो यूज़ होगा on used on the basis of, on the basis of sign convention, sign convention. तो इसको इसी के बेसिस पर हम लोग को यूज करना है, Lens formula, Mirror formula, ये सब सारा चीज़, ठीक है। इसमें यू भी और एफ हो गया। तो I hope कि आपको ये topic lens formula, mirror formula और Magnification दोनों का, चाहे वो लेंस हो चाहे वो mirror है, आपको क्लियर हो गया होगा। और इसी से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी बनेंगे, आप बनाने का कोशिश कीजिएगा, हर एक चीज़ को ध्यान में सामने में रखिएगा। ये जो साइन कार्टेशियन जो बनाए हम, ठीक है, कार्टेशियन, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो सम अप किए थे, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये आप क्या कीजिएगा ना, कहीं कॉपी में, नोटबुक में, चाहे कहीं पर एक चिट में सामने में बना लीजिएगा और कहीं पर चिपका दीजिएगा, और जिसमें न्यूमेरिकल बनेगा उसमें ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आपको खुद ब खुद पैटर्न पता चल जाएगा कि किसमें क्या यूज़ होता है, किसमें क्या नहीं यूज़ होता है, वो अपने आप आपको पता चला जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए जो टेंथ क्लास के प्रिपरेशंस में लगे हुए हैं, 10th board के प्रिपरेशंस में लगे हुए हैं, ठीक है। और अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए।
Thank you so much, take care, bye bye.